Hello my imperfect family, कैसे हो आप सब लोग? I hope कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम लोग अपने Pharmaceutics के Unit 1 के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक pharmacopoeia के बारे में बात करेंगे। तो आज की वीडियो में हम लोग pharmacopoeia के बारे में बहुत ही डिटेल में जाएंगे, जिसमें हम लोग Indian pharmacopoeia, British pharmacopoeia और इसके अंदर के सारे पॉइंट्स को कवर करेंगे। वैसे तो देखो हम लोगों ने pharmacopoeia को इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एक बार पढ़ा दिया है, बट वहाँ पे हम लोगों ने बहुत बेसिक देखा था। यहाँ पे हम लोग इसको एडवांस लेवल में बहुत ही अच्छे से देखेंगे, क्योंकि ये Pharmaceutics के अंदर बहुत ही ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपके एग्जाम में भी बहुत बार, मतलब हर बार कुछ ना कुछ तो इससे ज़रूर पूछा जाता है। तो आप लोग कॉपी और पेन लेके बैठ जाइए और नोट्स खुद से बनाइए। बाकी अगर मेरी नोट्स आप लोग को चाहिए तो वो आप लोग को Unit 1 खत्म होने के बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो इन सारी बातों के साथ चलो आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो pharmacopoeia, तो सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं कि जो pharmacopoeia हमारा वर्ड है ये आया कहाँ से। तो ये हमारे ग्रीक के दो वर्ड से लिए गए हैं, ठीक है। पहला है हमारा फार्माकॉन और दूसरा है हमारा पोइया। अच्छा, यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखिए तो इसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो तो होना चाहिए था pharmacopoeia, लेकिन प्रोनाउंसिएशन इसका होता क्या है, pharmacopoeia, ठीक है। तो आप लोग इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि इसको जो है हमारा पोइया होता है इसको हम लोग पिया पढ़ते हैं, ओके। तो ये हमारे ग्रीक के दो वर्ड्स। तो पहला वर्ड जो हमारा फार्माकॉन है उसका मतलब होता है हमारा ड्रग या फिर मेडिसिन। अब देखो ड्रग और मेडिसिन को लेके आप लोग बिल्कुल कंफ्यूज मत होना, इसको हम लोग अगले लेक्चर में जो हमारा डोजेज फॉर्म है उसमें थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। देखो इसमें बहुत बेसिक सा डिफरेंस होता है, बाकी इतना समझो कि दोनों ही चीज़ें लगभग लगभग सेम होती हैं। और जो हमारा दूसरा वर्ड है पिया, उसका मतलब होता है टू मेक यानी बनाना। तो बेसिकली pharmacopoeia है क्या? तो pharmacopoeia के अंदर हम लोग अपनी दवाओं को बनाने की और उसके मतलब एक दवाओं के बारे में सारी चीज़ें जो होती हैं वो हम लोग pharmacopoeia के अंदर स्टडी करते हैं। अभी हम लोग उसको और आगे जैसे जैसे देखेंगे वैसे वैसे आप लोगों को क्लियर होता चला जाएगा। तो ये हमारी क्या होती है? तो ये हमारी एक लीगल बुक होती है जो हमारी गवर्नमेंट की रिकॉग्नाइज्ड अथॉरिटी होती है, ठीक है। जो ऑफिशियल जो हमारी ड्रग अथॉरिटी होती है उनके द्वारा ये बुक हमारी इशू करी जाती है, ठीक है। अब इसके अंदर होता क्या क्या है? It contain list of pharmaceutical substances, formula along with their description and standards. यानी इसके अंदर हमारी जो भी फार्मास्यूटिकल सब्सटेंस होते हैं, जो भी हमारी दवाएं होती हैं, उनकी एक पूरी लिस्ट होती है, ठीक है। उसके फॉर्मूले के साथ उसका पूरा डिस्क्रिप्शन होता है, उसके जो भी स्टैंडर्ड होते हैं, ठीक है, वो सारी की सारी चीज़ें pharmacopoeia हमारी कंटेन करती है। अब pharmacopoeia is nothing but the collection of monographs. अब मोनोग्राफ्स क्या होता है उसको हम लोग यहाँ पे आगे देखने वाले हैं। बट देखो अब यहाँ पे हम लोग थोड़ा बेसिक से समझ लेते हैं कि pharmacopoeia आखिर होती क्या है। तो देखो pharmacopoeia हमारी एक बुक होती है, ठीक है, और हमारे जो इंडिया में जो भी दवाएं बिक रही हैं उन सबकी जो डिटेल होती है, ठीक है, उन सारी दवाओं की लिस्ट, उनकी पूरी डिटेल, उनके केमिकल फार्मूले, उनको बनाने की प्रोसेस, उनको मतलब क्या उनका रिएक्शन है, क्या उनका एक्शन है, ठीक है, और क्या उनकी डोजेज है, क्या उनकी मतलब आप इतना समझिए कि उस दवाओं से रिलेटेड जो हर एक चीज़ होती है वो हमारी pharmacopoeia के अंदर लिस्ट होती है, ठीक है।
आप लोग pharmacopoeia की हेल्प से हमारी दवाओं को आप बना भी सकते हैं, ठीक है, और उसके बारे में हर एक चीज़ पढ़ सकते हैं कि अगर मान लीजिए किसी दवा से आप लोगों को कोई रिएक्शन हो गया तो pharmacopoeia के अंदर उसका भी मतलब सोल्यूशन लिखा होता है, ठीक है। तो आप लोग समझ रहे हो ना pharmacopoeia हमारी कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है। और आप लोग बस इतना जानिए कि हमारे इंडिया में ऐसी कोई भी दवा नहीं है जो हमारी pharmacopoeia से मतलब ना रिलेटेड हो, ठीक है। pharmacopoeia के बिना हमारी कोई दवा नहीं बिक सकती। आप लोग बस एक बेसिक पॉइंट इतना जानिए कि pharmacopoeia कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो pharmacopoeia के अंदर अब हमारा होता क्या है, तो इसके अंदर हमारा होता है कलेक्शन ऑफ मोनोग्राफ्स। अब मोनोग्राफ्स हमारा क्या होता है, तो मोनोग्राफ को अगर हम लोग यहाँ पे देखें, मतलब देखो इसमें क्या होता है हमारा बेसिकली कि हमारा एक पार्टिकुलर ड्रग का, ठीक है, जो हमारी कोई एक पार्टिकुलर दवा है उसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन का कलेक्शन होता है। यानी कि अब देखो यहाँ पे देखो मोनोग्राफ क्या कंटेन करता है कि किसी पार्टिकुलर ड्रग का chemical name, formula, solubility, identification, pH, assay, loss on drying, dose, ठीक है। अब यहाँ पे इसको हम लोग थोड़ा सिंपल सा एग्जाम्पल से समझे तो मान लीजिए आपकी जो पैरासीटामॉल है, ठीक है, अब इसको तो यार सब लोगों ने ही, सब लोग जानते हैं, ठीक है, ऐसा तो कोई मुझे लगता नहीं कि किसी को पैरासीटामॉल के बारे में पता नहीं होगा। तो पैरासीटामॉल से रिलेटेड हर एक इन्फॉर्मेशन, समझिए बात को कि मान लीजिए देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, पैरासीटामॉल से रिलेटेड, यानी कि उसका केमिकल फार्मूला क्या है, उसका केमिकल नेम क्या है, उसका फार्मूला क्या है, पैरासीटामॉल की हमारे सॉल्युबिलिटी क्या है, उसका identification, pH, assay, loss on drying, dose, मतलब पैरासीटामॉल की कितनी डोज है, तो वो सारी की सारी चीज़ें हमारी मोनोग्राफ के अंदर होती हैं। और pharmacopoeia हमारा क्या होता है, कलेक्शन ऑफ मोनोग्राफ, यानी मोनोग्राफ हमारा क्या होता है, किसी एक दवा की डिटेल इन्फॉर्मेशन, और जब हमारी दवाओं की कलेक्शन की इन्फॉर्मेशन का जो कलेक्शन होता है वो हमारा pharmacopoeia होता है। मतलब बात को समझ रहे हो ना, देखो pharmacopoeia के अंदर क्या होती है, सारी दवाओं की इन्फॉर्मेशन, और जो एक दवा की इन्फॉर्मेशन होती है वो हमारी मोनोग्राफ की होती है। तो सिंपल है ना कि मोनोग्राफ का ही तो कलेक्शन हमारा pharmacopoeia होगा। और मोनोग्राफ क्या है, monograph is nothing but the collection of information of a particular drug, ठीक है। बातों को समझिए, बिल्कुल भी परेशान कॉम्प्लिकेट करने की जरूरत नहीं, बहुत ही सिंपल है। I hope कि आप लोग समझ रहे होंगे। तो अब यहाँ पे हम लोग अपने आगे की तरफ बढ़ते हैं, तो हम लोग देखते हैं कि हमारी pharmacopoeia की क्या-क्या ज़रूरतें पड़ती हैं। तो इंपॉर्टेंस ऑफ pharmacopoeia के बारे में अगर हम लोग बात करें, to maintain the uniformity and control standard of drugs available in the market. अब इसका मतलब क्या हुआ, तो देखो क्या है ना कि हमारी जो कोई एक दवा होती है, तो आप लोग अगर ध्यान दिए हो कभी, तो हमारी एक ही दवा, ठीक है, सेम दवा हमारी कई अलग-अलग कंपनियां बनाती हैं। अब देखो मार्केट में अगर हम अपनी कुछ फेमस कंपनियों के नाम ले तो आप लोगों ने ज़रूर सुन रखा होगा। अब देखो किसी का भी नाम ना सुना पर मैनकाइंड का नाम तो आप लोगों ने ज़रूर सुन रखा होगा, ठीक है। और उसके बाद आप लोगों ने सिप्ला का भी नाम मेरे ख्याल से सुन ही रखा होगा, अगर थोड़ा भी दवाओं में मेडिकल फील्ड में आप लोग थोड़ा भी इंटरेस्ट कभी लिए हो, ठीक है। और उसके बाद आप लोगों ने एबॉट का नाम भी बहुत सुन रखा होगा।
तो देखो क्या है कि हमारी कोई एक दवा है, ठीक है, एक पार्टिकुलर दवा है, वो ये तीनों कंपनियां सेम दवा बना रही हैं। तो भाई जब दवा सेम है तो उनके फॉर्मूले भी सेम होने चाहिए। अब मान लीजिए ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना कि हमारी एक दवा है तो मैनकाइंड उसको अलग तरीके से बना रही है, सिप्ला उसको अलग तरीके से बना रही है, एबॉट उसको अलग तरीके से बना रही है, तो सेम कैसे बनाएगी जब ये तीनों किसी एक ही चीज़ को फॉलो करें। बात को समझिए। तो वो एक चीज़ हमारी क्या होती है, वो एक चीज़ हमारी pharmacopoeia होती है। यानी कि देखो कंपनियाँ अलग हैं पर ये फॉलो एक चीज़ को कर रही हैं और वो है हमारी pharmacopoeia. तो इसीलिए हमारी pharmacopoeia की ज़रूरत पड़ती है ताकि जो दवाओं की यूनिफॉर्मिटी, यूनिफॉर्मिटी मतलब एक समानता, यानी दवाओं की एक समानता बनी रहे और उनका स्टैंडर्ड बरकरार रहे, ठीक है। और जो हमारा दूसरा इंपॉर्टेंस होता है वो हमारा होता है अवॉइड अडल्ट्रेटेड ड्रग्स। अब अडल्ट्रेशन का मतलब क्या होता है, तो अडल्ट्रेशन का मतलब हमारा होता है मिलावट, ठीक है। तो यहाँ पे जो मिलावट होती है उसको भी अवॉइड करने के लिए, क्योंकि देखो pharmacopoeia के अंदर तो सारी चीज़ें बहुत अच्छे से लिखी हुई हैं, तो वहाँ पे अगर आप pharmacopoeia को फॉलो करेंगे तो मिलावट तो हो नहीं सकती। इसीलिए इन सारी चीज़ों से बचने के लिए भी हमारी pharmacopoeia की इंपॉर्टेंस होती है। और उसके बाद हमारी इसके अंदर complete information on drugs and their dosage form, यानी हमारे किसी दवा के ऊपर इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होती है, उसकी क्या डोजेज फॉर्म होती है, जिसको हम लोग अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। और उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो reference for laboratory, industry and academic institution. Reference का मतलब क्या होता है कि यानी कि जिसकी हेल्प लेके हम लोग कोई चीज़ करें। तो यहाँ पे आप लोग देखिए कि जो हमारी लेबोरेटरी होती हैं, जो हमारी इंडस्ट्री होती है, जो हमारी लैब होती है, इंडस्ट्री होती है, उसमें हम लोग जब कोई भी चीज़ें परफॉर्म करते हैं या फिर दवाओं को बनाते हैं तो वहाँ पर हम लोग किसकी हेल्प लेते हैं, वो हमारी pharmacopoeia होती है, उसी की हेल्प से हम लोग कुछ भी चीज़ें परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग देखते हैं अपनी जो हमारी अलग अलग जो हमारे देश हैं उनकी कौन कौन सी pharmacopoeia है। तो हमारे इंडिया की बात करें तो उसके अंदर की pharmacopoeia को हम लोग Indian pharmacopoeia कहते हैं। उसी तरीके से हमारा जो ग्रेट ब्रिटेन है उसके अंदर की pharmacopoeia हमारी British pharmacopoeia कहलाती है। और उसके बाद हमारी United States pharmacopoeia, European pharmacopoeia and French pharmacopoeia. अच्छा, यहाँ पे मैं आप लोग को थोड़ा सा यहाँ पे दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे मेरे पास एक सिरप है, ठीक है, तो वहाँ पे मैं आप लोग को थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करता हूँ, अगर ये कैमरा फोकस कर पा रहा हो तो। तो यहाँ पे आप लोग अगर ध्यान से देखें तो इसके अंदर आप लोग को देखने को मिल रहा है आईपी, ठीक है, और यहाँ पे इसके अंदर नीचे भी देखने को मिल रहा है यूएसपी। तो आईपी का मतलब हमारा क्या हुआ, आईपी का मतलब हुआ हमारा Indian pharmacopoeia, और यूएसपी का मतलब क्या हुआ, यूएस pharmacopoeia. अच्छा, यहाँ पे बात करें तो ये दवा तो इंडिया की है, तो यहाँ पे यूएस pharmacopoeia कहाँ से आ गया? तो भाई देखो क्या है ना कि हमारी जैसे ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि हमारी इंडिया में जो दवा बिक रही है वो हमारे Indian pharmacopoeia से ही ली हो। देखो pharmacopoeia एक लीगल बुक होती है हर कंट्री की, तो उसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन लिखी है वो हमेशा अच्छी होती है। तो कभी-कभी क्या होता है कि कुछ चीज़ें हमारी इंडिया के अंदर नहीं अवेलेबल होती हैं, तो उसको हम लोग दूसरे जो हमारी कंट्री होती है उसकी pharmacopoeia से भी मतलब उसको हम लोग ले लेते हैं। तो और बाकी बात करें तो आजकल आप लोग देखेंगे ध्यान से तो आप यहाँ पे ब्रिटेन और ब्रिटिश और यूएस pharmacopoeia हमारे इंडियन ड्रग्स सिस्टम में आप लोग को देखने को मिली जाएगी, ठीक है। कई सारी ड्रग्स हमारी यहाँ पे ब्रिटिश और यूनाइटेड स्टेट्स pharmacopoeia को फॉलो करती हैं। तो अब हम लोग बात करते हैं अपने इंडियन pharmacopoeia के बारे में, जो कि हमारा आज का मेन टॉपिक है। सो, हमारे इंडियन pharmacopoeia क्या है, तो ये हमारी जो इंडिया में, यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखिए तो इंडिया में हमारी जो भी ड्रग्स हमारी स्टॉक होती हैं, डिस्ट्रीब्यूट होती हैं, मैन्युफैक्चर होती हैं या फिर इंपोर्ट होती हैं, तो उसकी स्ट्रेंथ, प्योरिटी, आइडेंटिटी को डिफाइन करने के लिए हमारी एक स्टैंडर्ड बुक होती है, ठीक है। और यहाँ पे इंडियन pharmacopoeia को हमारी आईपीसी पब्लिश करता है, जिसको हम लोग फुल फॉर्म करते हैं Indian pharmacopoeia कमीशन, ठीक है। और इसको हम लोग अभी आगे थोड़ा सा देखने वाले हैं यहाँ पे। और अगर इसके हेड ऑफिस की बात करें तो वो हमारा गाजियाबाद यूपी ज़िले में, गाजियाबाद ज़िला यूपी स्टेट में पड़ता है। और हमारे इंडियन pharmacopoeia की बात करें तो ये हमारा N I S C A I R के द्वारा पब्लिश किया जाता है। इसको हम लोग अभी देखने वाले हैं। तो बात करें अगर हम लोग इंडियन pharmacopoeia कमीशन के बारे में, तो जो हमारा इंडियन pharmacopoeia कमीशन होता है वो हमारा एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है, ministry of health and family welfare, जो कि हमारे इंडिया में जो भी दवाएं मैन्युफैक्चर होती हैं, कंज्यूम यानी लोगों के द्वारा ली जाती हैं और सोल्ड यानी कि जो बिकती हैं, तो उन सबका एक स्टैंडर्ड बरकरार रखता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमारी इंडियन pharmacopoeia कमीशन चेक करता है। अब बात करें अगर हमारे N I S C A I R के बारे में, तो इसका फुल फॉर्म होता है national institute of science communication and information resources, जो हमारी न्यू दिल्ली इंडिया में लोकेटेड है। अब देखो इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में बात करके कोई फ़ायदा नहीं है, तो आप लोग बस इसका फुल फॉर्म याद रख लेना। सो, अब हम लोग देखते हैं अपने हिस्ट्री ऑफ इंडियन pharmacopoeia, यानी हमारी जो इंडियन pharmacopoeia रही है वो कैसे प्रिपेयर हुई, कैसे उसकी क्या हिस्ट्री रही है। तो हमारे अगर बात करें प्री इंडिपेंडेंस डेज की, यानी जब हम लोग को आज़ादी नहीं मिली हुई थी, तब हमारी British pharmacopoeia ही हमारे इंडिया में यूज़ की जाती थी। अब उसके बाद अगर हम लोग बात करें 1946 में हमारे इंडिया की जो गवर्नमेंट थी उस टाइम की, उसने हमारे कर्नल आर एन चोपड़ा के अंडर में एक कमेटी अपॉइंट करी to prepare the Indian pharmacopoeia list, यानी हमारी pharmacopoeia लिस्ट को पब्लिश करने के लिए। अब इसके बाद बात करें तो ये हमारी जो इंडियन pharmacopoeia लिस्ट थी ये हमारी department of health government of India के द्वारा पब्लिश करी गई 1946 के अंदर। अब 1948 की बात करें तो हमारी जो इंडिया की गवर्नमेंट थी उसने हमारी एक कमेटी अपॉइंट करी to prepare the pharmacopoeia of India, यानी हमारी जो इंडिया की पहली pharmacopoeia थी उसको पब्लिश करने के लिए हमारी गवर्नमेंट ने 1948 में कमेटी अपॉइंट करी। अच्छा, यहाँ पे आप लोग देखो कंफ्यूज बिल्कुल मत होना, जो 1946 में हमारी जो कमेटी अपॉइंट हुई थी उसने हमारी इंडियन pharmacopoeia लिस्ट को पब्लिश किया था, ना कि हमारी इंडियन pharmacopoeia को। तो फाइनली 1955 में हमारे डॉक्टर बी एन घोष के चेयरमैनशिप पे हमारी इंडियन pharmacopoeia का फर्स्ट एडिशन पब्लिश किया गया। तो आइए अब हम लोग देखते हैं अपनी list of Indian pharmacopoeia, यानी हमारी pharmacopoeia कैसे कैसे और किस ईयर में कब कब पब्लिश हुई।
सो यहाँ पे मैंने आप लोग के लिए एक चार्ट बना दिया है जिसमें मैंने हर एक चीज़ को डिवाइड कर दिया ताकि आप लोग को समझने में बहुत ज़्यादा आसानी हो। तो अगर हम लोग बात करें अपने Indian pharmacopoeia के फर्स्ट एडिशन की, तो वो हमारा 1955 में पब्लिश हुआ था, जिसके अंदर हमारा सप्लीमेंट आया था 1960 में। अच्छा, अब ये सप्लीमेंट और एडेंडम क्या होता है? तो हमारा सप्लीमेंट होता है यानी कि जो हमारी pharmacopoeia है, ठीक है, उसके अंदर कुछ छोटा मोटा सुधार किया जाए। देखो, जब छोटा मोटा सुधार किया जाता था तो उसको सप्लीमेंट बोला जाता है, और जब हमारी बहुत ज़्यादा मेजर चेंजेस कर दिए जाते हैं तो वो हमारा नया एडिशन बन के लॉन्च हो जाता है, ठीक है। तो हमारी जो फर्स्ट एडिशन थी उसमें अंदर जो सप्लीमेंट हुआ था वो 1960 के अंदर आया था, ठीक है, और उसका पब्लिकेशन 1955 में हुआ था। और इसके अंदर हमारे दो वॉल्यूम थे जिसके अंदर 986 मोनोग्राफ थे। अब मोनोग्राफ मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया। तो बात करें अगर हम लोग अपने Indian pharmacopoeia के सेकंड एडिशन के बारे में, तो ये हमारा ईयर 1966 में पब्लिश हुआ, जिसका सप्लीमेंट हमारा 1975 में आया था, और इसके अंदर हमारे 3 वॉल्यूम्स थे और जिसके अंदर हमारे 890 मोनोग्राफ थे। अब देखो यार, ये सब चीज़ें आप लोग पढ़ लेना, यहाँ पे मैं आप लोग को थोड़ा बेसिक से बता देता हूँ। तो थर्ड एडिशन हमारा आया था 1985 में, और इसका एडेंडम, अच्छा देखो एडेंडम और सप्लीमेंट में बिल्कुल कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ये दोनों एकदम सेम चीज़ें हैं, बस थोड़ा सा कुछ यहाँ पे जैसे कभी कभी देखो यहाँ पे अगर आप लोग ध्यान से देखो तो एडेंडम सप्लीमेंट, तो ये मतलब देखो 2000 में, जब 2000 में दो बार चेंजेस हुए हैं तो उसको थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करने के लिए यहाँ पे, अ, जो एडेंडम और सप्लीमेंट वर्ड यूज किया गया है, बाकी इन दोनों में कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो यहाँ पे थर्ड एडिशन हम लोगों ने देख लिया था। अब बात करें अगर हम लोग अपने फोर्थ एडिशन के बारे में, तो ये हमारे ईयर 1996 में पब्लिश हुआ था, और इसके जो एडेंडम या फिर सप्लीमेंट थे वो हमारे 2000, 2000, 2002 एंड 2008 में हमें देखने को मिला था, ठीक है। तो अब हम लोग बात करें अगर अपने Indian pharmacopoeia के फिफ्थ एडिशन के बारे में, तो ये हमारा 2007 में पब्लिश हुआ था, जिसके अंदर का एडेंडम या फिर सप्लीमेंट हमें 2008 में देखने को मिला था। और सिक्स्थ एडिशन की बात करें तो ये हमारा 2010 में पब्लिश हुआ। सेवन्थ एडिशन की बात करें तो यह हमारा 2014 या 2014 में पब्लिश हुआ। और जो हमारा pharmacopoeia का लेटेस्ट या फिर एट्थ एडिशन है वो हमारा 2018 में देखने को मिला था, जिसके अंदर सप्लीमेंट हमारा 2019 में आया था। इसके अंदर हमारे 4 वॉल्यूम थे और उसके अंदर हमारे 220 मोनोग्राफ थे। तो I hope कि आप लोगों को pharmacopoeia ऑफ इंडिया और उसके जो हमारी लिस्ट हुई है वो समझ में आ गई होगी। देखो इसमें कुछ भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। एक बार फिर आप लोग को बता दूं, ये हमारे एडिशन है, ये हमारे जो एडिशन का पब्लिकेशन ईयर है वो है, और उसके बाद हमारा सप्लीमेंट कैसे कैसे आया, किस ईयर में आया, वो आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर कितने वॉल्यूम थे वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा, और मोनोग्राफ आपको यहाँ इस साइड में देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो अब हम लोग आते हैं अपने British pharmacopoeia के ऊपर, क्योंकि इसको भी कभी-कभी एग्जाम में बल्कि अक्सर ही पूछ लिया जाता है, तो इसको भी पढ़ना यहाँ पे हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है। तो British pharmacopoeia की बात करें तो ये हमारे यूनाइटेड किंगडम की नेशनल pharmacopoeia है, और ये हमारी एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है in the control of medicine along with British national formulary. It define UK's pharmaceutical standard. यानी कि ये हमारी ब्रिटिश नेशनल फॉर्मुलरी का इंपॉर्टेंट कंपोनेंट तो है ही, लेकिन ये हमारी जो यूनाइटेड किंगडम की हमारी जो फार्मास्यूटिकल स्टैंडर्ड है उसको भी हमारा डिफाइन करता है, ठीक है। अब इसको देखो, इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल में जानने के लिए कुछ है नहीं, और यहाँ पे हम लोग सीधे अपने एडिशन देख लेते हैं। तो अब हम लोग बात करते हैं अपने एडिशन ऑफ British pharmacopoeia के बारे में।
तो इसके अंदर यार हमारे बहुत ज़्यादा एडिशन है, तो आप लोगों को थोड़ा ध्यान से याद करने की ज़रूरत है। तो फर्स्ट एडिशन हमारा पब्लिश हुआ था 1864 में, सेकंड हमारा पब्लिश हुआ था 1867 में, थर्ड हमारा पब्लिश हुआ था 1885 में, और इसी तरीके से फोर्थ हमारा नाइनटी, 1898, फिफ्थ हमारा 1914, और आगे भी आप लोग देख सकते हो यार, इसमें बार बार मैं पढ़ के क्या ही बताऊँ। और यहाँ पे अगर हम लोग बात करें अपने फोर्टीन एडिशन की, तो वो हमारा पब्लिश हुआ था 1988 में। अच्छा, इसके बाद हमारा क्या हुआ कि हमारे जो British pharmacopoeia थी वो हमारा पर ईयर पब्लिश होना चालू हो गई थी, ठीक है। तो उसके बाद हमारी हर साल British pharmacopoeia का एक नया एडिशन लॉन्च हो जाता है। अब देखो British pharmacopoeia के बारे में मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिटेल में बात नहीं की है, क्योंकि देखो एग्जाम में कभी-कभी पूछते भी हैं तो उसको ऑप्शन में रखते हैं। तो आप लोगों ने अगर Indian pharmacopoeia को अच्छे से पढ़ लिया तो British pharmacopoeia उतनी भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, बाकी जितना है उसको आप लोग इतना याद कर लेना, ठीक है। और बाकी अगला लेक्चर हमारा डोजेज फॉर्म के ऊपर आने वाला है, तो वहाँ पे हम लोग बहुत ही डिटेल में देखेंगे कि हमारी डोजेज फॉर्म क्या होती है। और बाकी इससे रिलेटेड अगर इस वीडियो से कोई कन्फ्यूजन हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना। और नोट्स देखो हमारी Unit 1 जैसे कम-, अ, मतलब कंप्लीट होती है, अपलोड हो जाएगी, तो उसके लिए बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.